Hello friends, welcome back to TLP Judicial Academy. और फ्रेंड्स, जैसा कि हम लोगों ने पहले भी डिस्कस किया था अभी रिसेंटली कि हम लोग टेन क्वेश्चंस करते रहेंगे और जिसको हम लोगों ने नाम भी दिया था द टेन क्विज शो। तो आज हम लोग उसके बाद जो है इलेवेंथ क्वेश्चन है उसको हम लोग डिस्कस कर लेंगे और उससे जो कनेक्टेड फैक्ट्स हैं वो। तो ऐसे क्वेश्चंस को आप बड़े आसानी से समझ करके आप ये जो कनेक्शन का जो तरीका होता है, आप जो कनेक्ट कर पाते हो, इससे बहुत सारे जो है पॉइंट्स जो है आपके क्लियर हो जाएंगे साथ के साथ। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है कि complaint under section two D can be. तो जो कंप्लेंट होता है अंडर सेक्शन टू डी वो कंप्लेंट कैसे होता है? रिटन फॉर्म में होगा, ओरल होगा, रिटन या ओरल होगा, या इनमें से कोई भी नहीं होगा। तो अगर आपको ध्यान में होगा तो कंप्लेंट का जो डेफिनेशन दिया गया है सेक्शन टू डी में दिया गया है और वहाँ बहुत क्लियर कहा गया है कि कंप्लेंट जो है ओरल या रिटन दोनों में से किसी भी फॉर्म में हो सकता है। तो यहाँ पर इसका जो ऑप्शन आंसर जो होगा सी होगा। अब इसे जो देखिए कनेक्टेड जो फैक्ट्स हैं उसके बारे में थोड़ा बात कर लेते हैं। अगर आप ध्यान से देखें तो सेक्शन हमारे लिए बिल्कुल क्लियर है, टू डी है, लेकिन कंप्लेंट जो है हमेशा मजिस्ट्रेट की कोर्ट में किया जाता है। कंप्लेंट जो है उसमें कॉग्निजेबल और नॉन कॉग्निजेबल किसी चीज़ से मतलब नहीं, आप कॉग्निजेबल या नॉन कॉग्निजेबल किसी भी ऑफेंस के लिए कंप्लेंट फाइल कर सकते हैं और यहाँ पर मजिस्ट्रेट के पास अथॉरिटी है कि वो कॉग्निजेंस ले सकता है। लेकिन अगर इसी के वाइस वर्सा अगर हम लोग बात कर लें एफ आई आर की, फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट की, तो ये सिर्फ और सिर्फ पुलिस स्टेशन में ही जाके किया जा सकता है, पुलिस स्टेशन में ही होगा। और जो पुलिस के पास होता है उसमें सिर्फ और सिर्फ कॉग्निजेबल ऑफेंस की हम बात करते हैं और किसी की बात नहीं कर सकते हैं। यहाँ पर पुलिस क्या कर लेती है, अगर उन्होंने एफ आई आर रजिस्टर कर ली तो उसके बाद उनके पास इन्वेस्टिगेशन का पावर होता है जो कि इंडिपेंडेंट पावर होता है, उनको किसी से कोई परमिशन लेने की ज़रूरत नहीं होती है। अगर मैटर कॉग्निजेबल हुआ तो वहाँ वो किसी भी पर्सन को अरेस्ट कर सकते हैं विदाउट वारंट। ओके, और उससे रिलेटेड जो प्रोविज़न दिया हुआ है वो दिया हुआ है सेक्शन सॉरी चैप्टर नंबर फाइव में सेक्शन फोर्टी वन है और उसके अंदर दिया हुआ है सारे प्रोविजंस। चलिए अब आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। देखिए, inquiry under criminal procedure code is conducted by. So criminal procedure code में इंक्वायरी जो है वो कौन कंडक्ट करता है? तो इसका सबसे पहला ऑप्शन है मजिस्ट्रेट ओनली, दूसरा ऑप्शन है पुलिस ऑफिसर, तीसरा ऑप्शन है सेशंस कोर्ट और चौथा ऑप्शन है कि मजिस्ट्रेट और कोर्ट। तो कौन करता है? तो अगर आपको ध्यान में होगा कि इंक्वायरी का जो डेफिनेशन है वो कहाँ दिया हुआ है, तो सेक्शन टू जी में दिया हुआ है। और यहाँ पर अगर आपको याद हो तो उसमें आपको पता होना चाहिए कि मजिस्ट्रेट या कोर्ट दोनों में से कोई भी इंक्वायरी कर सकता है। ओके, अब इसमें देखिए कनेक्टेड फैक्ट्स क्या है। अब ये बड़ा इंटरेस्टिंग हटके फैक्ट है। अभी देखिए यहाँ पर आता है मजिस्ट्रेट और court. So what do you mean by magistrate? Magistrate शब्द की कोई परिभाषा आपको crpc में नहीं मिलेगी, लेकिन हाँ अगर आप सेक्शन थ्री को पढ़ेंगे तो उससे रिलेटेड जो रेफरेंस है वो आपको बड़े क्लियर हो जाएंगे। ठीक है, इसके अलावा अगर हम कोर्ट की बात करें तो कोर्ट का भी जो डेफिनेशन है यहाँ पर crpc में नहीं मिलेगा, वो डेफिनेशन आपको कहाँ मिलेगा, तो वो इंडियन एविडेंस एक्ट में मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पर अगर हम कोर्ट का जो बात करें तो कोर्ट में आपको नॉर्मली अगर मैं कुछ पॉइंट शेयर करूँ तो इसमें आपको कोर्ट के पावर्स, तो वो सेक्शन 26 से 35 के बीच में है। अगर कोर्ट की बात करें तो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ कोर्ट्स, तो वो आपको चैप्टर 2 में मिलता है, जिसमें सेक्शन 6 से लेकर के सेक्शन 25 के बीच की बात होती है। तीसरी और एक इंपॉर्टेंट जो पॉइंट और भी यहाँ पर शेयर कर दूँ कि जो इंक्वायरी होती है इसमें दो बातें बड़ी इंटरेस्टिंग होती हैं, बड़ी क्लियर होती हैं। एक होता है जिसको हम लोग बोलते हैं कौन सा इंक्वायरी, इसको बोलते हैं जुडिशियल इंक्वायरी। कौन सी इंक्वायरी? Judicial inquiry. और एक दूसरी इंक्वायरी होती है जो होती है डिपार्टमेंटल इंक्वायरी। इन दोनों में बड़ा फर्क होता है, ठीक है। तो कभी किसी और दिन इसको डिस्कस करेंगे, बट यहाँ पर इंक्वायरी टर्म है तो यहाँ पर हम दोनों के बारे में थोड़ा शॉर्ट में बात कर लेते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा 13 बनेगा। Warrant case has been defined as a case relating to an offence punishable with death, comma, imprisonment for life or imprisonment for a term exceeding 1 year, option number B exceeding 2 year, option number C exceeding 3 year, option number 4 exceeding 7 year. पहले इस लाइन को समझ लीजिए बहुत क्लियर करके। कहता है warrant case has been defined, मतलब क्या, वारंट केस के हम डेफिनेशन की बात कर रहे हैं। Warrant case has been defined as a case, तो वारंट केस का डेफिनेशन कहता है वो case, a case relating to an offence, वो केस जो कि किसी अपराध से ऑफेंस से रिलेटेड है और वो पनिशेबल विथ डेथ होगा या इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ होगा या इम्प्रिजनमेंट कितना समय का होना चाहिए। तो डेथ वाला मामला तो खैर आता ही आता है, इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ आता ही आता है, और इम्प्रिजनमेंट फॉर ए टर्म जो होगा इसमें एक्सीडिंग 2 इयर्स वाला मामला बनेगा। यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर बी है वो आपका सही होगा, ठीक है। अब इसमें एक और कनेक्शन वाली बात जो है, कनेक्टेड फैक्ट्स क्या हो सकता है वो देखिए। वारंट केस का यहाँ इन्होंने क्या दिया है, एक तरीके से मीनिंग बताया है, डेफिनेशन बताया है, लेकिन यहाँ पर ये नहीं कहा जा रहा है कि वारंट केस डिफाइंड कहाँ पर है, इसका डेफिनेशन कहाँ पर दिया गया है, ठीक है। तो आपको अगर ध्यान में होगा तो पहले वाले यानी कि हम लोगों ने वीडियोस में देखा था वारंट शब्द का मतलब क्या होता है, तो मैंने वहाँ पर ही बताया था वारंट इज नथिंग बट एक कमांड होता है, एक ऑर्डर होता है जिसको हम हिंदी में आज्ञा पत्र बोलते हैं, ठीक है। सो ये वारंट केस, तो अगर हम यहाँ पर वारंट केस की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर हम किसकी बात करेंगे, केस की ही बात करेंगे, यहाँ पर वारंट की बात नहीं कर रहे हैं, यानी कौन सा, अरेस्ट वारंट। तो वारंट शब्द का इस्तेमाल अरेस्ट के मामले में अगर बात करें तो अरेस्ट वारंट के लिए होता है, केस के सेंस में बात करें तो वारंट केस के लिए होता है, ठीक है। इसके अलावा एक और देखिए, वारंट केस का जो डेफिनेशन आपको मिलता है, जो यहाँ पर नहीं बताया गया है क्वेश्चन में, वो आपको मिलता है सेक्शन टू एक्स के अंदर। ऑफेंस की अगर हम बात करते हैं तो आईपीसी यानी ऑफेंस जो शब्द है उसका डेफिनेशन अगर हम देखें तो ऑफेंस का डेफिनेशन दो जगहों पर मिलता है बहुत ही क्लियर। एक मिलता है आईपीसी में सेक्शन 40 में और दूसरा मिलता है crpc के सेक्शन टू एन में, ठीक है।
चलिए अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए क्या है क्वेश्चन, कहता है in a, in a non cognizable case the police has the authority. तो नॉन कॉग्निजेबल केस, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर कह रहा है नॉन कॉग्निजेबल केस, तो कॉग्निजेबल केस और नॉन कॉग्निजेबल केस केसेस ये दो अलग-अलग हो सकते हैं। तो cognizable, non cognizable, the police has the authority. So non cognizable case के मामले में पुलिस को क्या है, अथॉरिटी है। किस बात की अथॉरिटी है? To investigate and even arrest the accused without warrant. आपको क्या लगता है नॉन कॉग्निजेबल केस में ऐसा अथॉरिटी है कि वो इन्वेस्टिगेशन कर सकता है और इवन अरेस्ट भी कर सकता है अक्यूज्ड को, द अक्यूज्ड विदाउट वारंट, बिना वारंट के नॉन कॉग्निजेबल केस में? The answer is no. दूसरा option, to investigate into the offence but can not arrest the accused without warrant. तो ये क्या लगता है सही है, जिसमें कहा गया कि टू इन्वेस्टिगेट यानी इन्वेस्टिगेशन भी कर सकते हैं और, अ, लेकिन अक्यूज्ड को अरेस्ट नहीं कर सकते बिना वारंट के, यानी वारंट चाहिए तभी जाके अरेस्ट कर सकते हैं। Let's see तीसरा मामला, neither to investigate without order of the magistrate nor can arrest the accused without warrant. तो देखिए अगर आपको ऐसे आंसर आप देखोगे तो ये आंसर सी है और आंसर बिल्कुल सही होगा। फिलहाल हम लोग डी भी देख लेंगे, डोंट वरी, उसके बाद सी को देखेंगे क्या ऐसा रीजन है। डी में देखिए लिखा है to arrest the accused without warrant but can not investigate without orders of the magistrate. तो क्या ऐसा होता है रियल में? ऐसा टू नॉन कॉग्निजेबल केस के मामले में होता है? The answer is no. Non cognizable case का मतलब क्या हो गया? वैसा मामला जिसमें पुलिस जो है, वैसे अपराध, वैसे केसेज जिसमें पुलिस जो है बिना वारंट के अरेस्ट नहीं कर सकती है, यानी वारंट आएगा तभी अरेस्ट होगा। अब वारंट चाहे कोर्ट भेज दे, चाहे अपना ऑफिशियल डिपार्टमेंट से उनके पास आता हो कहीं से। तो यहाँ पर क्या करना है, नीदर टू इन्वेस्टिगेट, यानी अगर नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस है तो पुलिस वाले बड़े खुश हो जाते हैं क्योंकि उनको इन्वेस्टिगेशन करने की जरूरत नहीं होती। Neither to investigate without, without order of the, order of the magistrate. So यहाँ पर पुलिस को पावर इन्वेस्टिगेशन करने का भी नहीं है मजिस्ट्रेट के बिना आदेश के, और ना ही वो बिना अरेस्ट का आदर्श लिए हुए, ऑर्डर लिए हुए वो ऐसा कर सकते हैं, वो किसी को अरेस्ट कर सकते हैं। नाउ कनेक्टेड फैक्ट्स की बात करते हैं तो देखिए नॉन कॉग्निजेबल केस का मामला टू एल में है, नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस का मामला भी टू एल में है, और ऑफेंस जो शब्द है उसका मामला टू एन में है। ओके, और ऑफेंस का मतलब यहाँ पर देखिए शॉर्ट में बता दिया गया, कॉग्निजेबल ऑफेंस हो सकता है, नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस हो सकता है, बेलेबल ऑफेंस हो सकता है या नॉन बेलेबल ऑफेंस भी हो सकता है। Now moving to the next question, consider the following statements. क्या भाई कंसीडर करना, देखिए bailable offence within the meaning of criminal procedure codes means. So bailable offence within the meaning of criminal procedure. तो यहाँ पर क्या पूछा जा रहा है, बेलेबल ऑफेंस का मतलब क्या होगा क्रिमिनल प्रोसीजर कोड के मामले में। Option number 1, an offence which is new enumerated as bailable in the first schedule, ये मामला आएगा। दूसरा, an offence which is made bailable by any other law for the time being in force, ये भी ठीक ठाक है। आगे लेकिन इसको समझेंगे क्या है। All other offences as stated in criminal law which which of the statements given above are correct. तो कौन सा स्टेटमेंट सही है? तो यहाँ पर देखिए तीसरा नंबर जो स्टेटमेंट होगा वो यहाँ पर बताया जा रहा है सही है। तीसरा नंबर स्टेटमेंट में क्या लिखा है, 1 एंड 2 ओनली। तो 1 एंड 2 जो होगा वो दोनों का दोनों सही हो जाएगा। ओके, ये वाला मामला है क्वेश्चन नंबर 15 का। चलिए अब थोड़ा आगे चलते हैं। इसमें जो कनेक्टेड फैक्ट्स है आप देख सकते हैं। बेलेबल ऑफेंस का डेफिनेशन कहाँ दिया गया है, सेक्शन टू ए के अंदर। बेलेबल ऑफेंस का मामला कहाँ दिया गया है, सेक्शन टू ए के अंदर। नॉन बेलेबल ऑफेंस या केस का मामला कहाँ दिया गया है, अगेन टू ए के ही अंदर दिया गया है, उसी में दिया गया है। Now moving to the next question number 16। Let's see what is section number question number 16। ये कहता है, आ गया, लेट्स सी, जरा सा रुकिए एक second. Yes, a warrant case does not mean, warrant case का मतलब इनमें से क्या नहीं होता है, क्या होता है उनको पता है, इसका मतलब यहाँ कह रहा है क्या नहीं होता है। कहता है an offence punishable with death. तो वारंट केस का मतलब होता है कि कोई भी ऐसा अपराध जिसके लिए फांसी की सजा नहीं दी जा सकती है, वो सब के सब क्या हो गए, वारंट केस। दूसरा मामला, कमाल की बात है ना, वहाँ डज नॉट मीन है, यहाँ पर मीन है, ठीक है। An offence punishable for a term exceeding 1 year, okay. तीसरा मामला, an offence punishable with imprisonment, and the last and the fourth one is D, an offence punishable with imprisonment for a term exceeding 2 years. तो अब यहाँ पर जो है ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल सही है, और यहाँ पर देखिए रीजन भी क्या आएगा वो भी समझ लीजिए। An offence punishable with death, an offence कोई भी ऐसा अपराध जिसका दंड मृत्यु दंड होगा। अगर आपको चीजें समझ में आ रही है तो ठीक है, बड़ी अच्छी बात है। नाउ अब यहाँ पर क्या कह रहा है, यहाँ कह रहा है कि भाई ठीक है, हमने मान लिया, हमने मान लिया वो सारी बातें जो तुमने अपने क्वेश्चन में कही, बेलेबल ऑफेंस का मतलब क्या होता है, दिस दैट, सारी चीजें। ओके, चलिए Now question number 16, a warrant case does not mean. Warrant case का इनमें से क्या मतलब नहीं होता है? कहता है an offence punishable with death, सही बात है, जरा देख लेते हैं। An offence punishable with death, अगर कोई अपराधी पनिशेबल यानी पनिश्ड होता है किसके लिए? Punishable with death, punishable with death, okay, एक क्वेश्चन। दूसरा, an offer punishable for a term exceeding 2 years, तो यहाँ पर एक ऑफर है, एक आ, क्या बोलते हैं, an offence, sorry offence punishable for a term exceeding 1 year. तो मामला ये है कि कोई ऐसा अपराध जिसका दंड जो है एक साल से अधिक के लिए हो सकता है, तो उसको हम कंसीडर करते हैं। ओके, तो यहाँ पर जो आंसर होगा वो आंसर होगा बी। और कनेक्टेड फैक्ट्स में हम लोग देख सकते हैं कि ये वारंट केस का डेफिनेशन कहाँ दिया गया है, तो सेक्शन टू एक्स में दिया गया है। Now question number 17, two C, section two C of the code of criminal procedure defines, क्या डिफाइन करता है भाई? टू सी तो सबको पता है, बी से पहला जो है बी से बेलेबल, और वो कहाँ मिलेगा? टू ए में। उसके बाद बी में क्या मिलता है? बी में मिलता है कौन सा मामला? बेलेबल नॉन बेलेबल, बताइए बताइए कौन सा मामला मिलता है? Bailable offence, non bailable offence. अगर टू ए में बेलेबल है तो बी में क्या मिलेगा? कम ऑन फास्ट, आज कल ही बताया, कल ही डिस्कस किया है हम लोगों ने क्लास के अंदर भी। हाँ जी हाँ जी, आवाज़ आ रही है? बहुत सिंपल है, सी एच, वहाँ से कहाँ क्या आएगा? चार्ज। ओके चलिए अच्छी बात है। सो, हमारा यहाँ पर मामला क्या है? टू सी, तो टू सी में हमारे लिए क्या बन गया? Cognizable offence. यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो क्या होगा? सी। अब देखिए तो यहाँ पर आंसर हो गया कॉग्निजेबल ऑफेंस सी। अब ये जो कनेक्टेड फैक्ट्स में है कि कॉग्निजेबल ऑफेंस तो मिल गया, लेकिन कॉग्निजेबल केस कहाँ डिफाइंड है? अगेन कॉग्निजेबल केस डिफाइंड है सेक्शन टू सी में डिफाइंड है। या फिर यहाँ पर आप एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन अगर लेना चाहें तो आप ले सकते हैं कि भाई ये बेलेबल ऑफेंस होता है, एक नॉन बेलेबल ऑफेंस होता है, कॉग्निजेबल होता है, एक नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस होता है, ठीक है। उसी में एक आपका आता है समन्स केस होता है, एक वारंट केस होता है, वो सब के सब यहाँ पर ऑफेंस और टाइप से रिलेटेड हैं क्वेश्चन नंबर 17 में। नाउ ठीक, section number 18, section two H of the code of criminal procedure defines the term. कौन सा टर्म डिफाइन करता है सेक्शन टू एच? तो आंसर बड़ा क्लियर है, इन्वेस्टिगेशन। अब इन्वेस्टिगेशन होता क्या है? देखिए यहाँ पर आंसर नंबर 1, तो यहाँ पर सबसे पहले जानिए इन्वेस्टिगेशन होती क्या है। इन्वेस्टिगेशन का मतलब होता है वो सारे प्रोसीडिंग्स जो कि CrpC के अंदर है, और जो CrpC के अंदर है जो प्रोसीडिंग्स, उसमें क्या होता है, कलेक्शन ऑफ एविडेंस होता है। एंड that proceeding जो अंदर चल रही है कलेक्शन ऑफ एविडेंस वाली, that is conducted by a police officer और by any other a party, any other a party, ऐसा।
नो, लिखिए यहाँ पर क्या लिखना है। तो यहाँ पर क्लियर कर दिया है कि all proceedings under this code for the collection of evidence conducted by a police officer और by any other person other than कौन होगा, मजिस्ट्रेट। तो इन्वेस्टिगेशन कौन नहीं करता है, तो मजिस्ट्रेट इन्वेस्टिगेशन नहीं करता है, लेकिन मजिस्ट्रेट ने अगर आदेश दिया तो मजिस्ट्रेट के आदेश पर कोई दूसरा तीसरा चौथा बंदा कोई भी है वो कर सकता है, इसमें कोई डाउट नहीं रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। Which of the following does not apply to cognizable offence? इनमें से कौन सा ऐसा जो ऑप्शन है वो कॉग्निजेबल ऑफेंस पर अप्लाई या लागू नहीं होता है। तो देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है, डज नॉट अप्लाई। तो आपको ये देखना है कि कॉग्निजेबल ऑफेंस पर क्या लगता है और क्या नहीं लगता है। तो कॉग्निजेबल ऑफेंस का मामला तो सबको पता है कि कॉग्निजेबल ऑफेंस क्या होता है, ठीक है। तो arrest without warrant is basically cognizable offence. तो यहाँ पर नहीं लगने वाली बात की जा रही है। सबसे पहला ऑप्शन जो आता है वो है the police can investigate only by the order of the magistrate. क्या ये मामला है? अगर कॉग्निजेबल अगर के ऑफेंस रहेगा तो याद रखिएगा पुलिस को ना पूछने की जरूरत है, न तो परमिशन लेने की जरूरत है, कुछ नहीं करने की जरूरत है, वो खुद से सब कुछ करने में सक्षम है अगर मामला कॉग्निजेबल है तो। तो वही बात यहाँ पर कही जा रही है, the police can investigate, the police can investigate only केवल by the order of the magistrate. अगर सिर्फ मजिस्ट्रेट के आदेश से ही इन्वेस्टिगेशन अगर करेगा तब फिर वो क्या हो जाएगा, non cognizable. First information report can be lodged with the police. Option number 3, offence punishable with less than 2 years. तो ऑफेंस क्या है, पनिशेबल होगा लेस देन 2 इयर्स के लिए। और लास्ट यहाँ पर option not last not the least, यहाँ पर है offence punishable more than 3 years. और लास्ट में कहता है एकदम ई नंबर पॉइंट में both options A and B. तो अब यहाँ पर आपको खुद से समझना चाहिए कि यहाँ पर क्या मामला है। तो ये both options A and sorry C है, तो ए एंड सी दोनों ही दोनों मामले हैं। ए में क्या लिखा है, the police can investigate only by the order of the magistrate. तो जब ऐसा हो जाए कि पुलिस इन्वेस्टिगेशन करती है सिर्फ और सिर्फ मजिस्ट्रेट के आदेश देने पर, तो ये वाला मामला यहाँ पर अप्लीकेबल नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर अगर मान लीजिए कॉग्निजेबल होगा तब तो सब कुछ करने के लिए स्वतंत्र है, नॉन कॉग्निजेबल मजिस्ट्रेट की जरूरत नॉर्मली नहीं पड़ती है। Number B <clears throat> sorry C, offence punishable with less than 2 years. तो अगर लेस देन 2 इयर्स हो गया तो वो अपने आप में क्या हो जाएगा, अगर लेस देन 2 इयर्स हो गया तो ऑलमोस्ट कहा जाता है कि समन्स केस हो गया।
नाउ अब आते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। तो कनेक्टेड फैक्ट्स देख लीजिए। कनेक्टेड फैक्ट्स में देखेंगे तो कॉग्निजेबल ऑफेंस का डेफिनेशन कहाँ है, सेक्शन टू सी में। कॉग्निजेबल केस का डेफिनेशन कहाँ है, तो सेक्शन टू सी में। इसके अलावा नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस की बात करेंगे तो सेक्शन टू एल में। इसके अलावा ऑफेंस, ऑफेंस का डेफिनेशन अगर crpc के पर्सपेक्टिव से देखेंगे तो यहाँ पर आपको क्या मिल जाएगा, सेक्शन कौन सा, two N, section two N. Now the last question of the day, सबसे आखिरी क्वेश्चन पर आ गए हैं। अगर आपको चीज़ें समझ में आ रही है तो आप लाइक करके जाना, सब्सक्राइब करके जाना, अदरवाइज आप दूस-, दूसरी चीज़ों को पूरा का पूरा वीडियो समझ लीजिए। मैं पहले कहने का मतलब बड़ा सीधा है कि जब आप किसी वीडियो को देखो तो शुरू से लेके अंत तक देखिए, तभी चीज़ें समझ में आएंगी, बीच में छोड़ने से चीज़ें समझ में नहीं आएंगी। अगर आपको पेड कोर्सेज लेना है तो उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है ऐप का, आप वहाँ से जाकर के पेड कोर्सेज कलेक्ट कर सकते हैं। चलिए देखते हैं last question. Which of the following is non bailable, non bailable offence, और उसका मीनिंग पूछ रहा है। तो यानी कि नॉन बेलेबल ऑफेंस का मीनिंग क्या होता है ये पूछा जा रहा है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी के अंदर। सिंपल सा क्वेश्चन है, सबको पता होगा। नॉन बेलेबल भैया जिसमें बेल नहीं मिलता है, ऐसा नहीं बोल सकते कि बेल नहीं मिलता, तो यहाँ पर लिखा है सब कुछ। The accused can not be released on bail. तो यहाँ पर याद रखिएगा नॉन बेलेबल ऑफेंस का मतलब होता है अक्यूज्ड को बेल पर रिहा नहीं किया जा सकता। Number two, the accused can not be released on bail. Now number two, grant of bail is dis, अच्छा ठीक, grant of bail is discretionary with the court, but the discretion has to be exercised on well established principles of grant of law. And then now number C, the accused may be considered for grant of bail only after the trial in the trial court begins only. Number, the High Court is empowered to grant bail. तो इसका जो सही आंसर आपको मिलेगा यहाँ पर देखिए क्वेश्चन क्या कर रहा है, नॉन बेलेबल ऑफेंस का मतलब क्या है। तो कोई भी ऐसा अपराध जिसमें कोर्ट जो है बेल देने के लिए बाध्य नहीं होता है, बेल का डिस्क्रिशनरी पावर होता है, वो बेल जमानत दे भी सकता है या नहीं भी दे सकता, सुम्मे वाली बात होती है। So now the accused may be considered for grant of bail only after the trial in the trial court. No, तो इसका जो सही आंसर होगा, सटीक आंसर क्या होगा, तो जो सबसे सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। और ऑप्शन नंबर बी में क्या कहा, grant of bail is discouraging यानी जो बेल का ग्रांट है वो डिस्करेजिंग है विथ दी कोर्ट, बट लेकिन discretion has to be, discretion कैसे अपनाना है, तो discretion has to be exercised on well established principles for grant of bail. Okay, चलिए इसमें जो आंसर बनेगा वो आंसर बनेगा, आंसर नंबर है बी। और इसका जो आपका फैक्ट है वो कौन सा बनने वाला है, कनेक्टेड फैक्ट्स। तो सिंपल सा मामला है, non bailable offence, non bailable offence, और नॉन बेलेबल ऑफेंस के अलावा क्या निकल के आ जाता है, नॉन बेलेबल केस। तो ये तो सबको पता है। तो यहाँ पर सिंपल आंसर क्या होगा, टू ए। ओके, तो आज के लिए अभी के लिए बस इतना ही पर स्टॉप करते हैं, मिलते हैं फिर नेक्स्ट सेशन में। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।